धाल तोड़के वार करे उसे तलबार कहते है अपने भारत में एक ही शेड था उसे भिम्राव कहते है एक महापुरुष दलितों के सुख जिन तक दथा भाटिया से विधा निर्वाता कर को सदास्मरण किया जायेगा और जाता है सारा जाहा है जिसके शरण में नमन है उनामबेटकर के चरण में बने पड़े बाबा की चरणों की धूल आवो मिलता चड़ाये श्रद्धा भरे फूल भीम जी का जनम 14 एप्रिल 1891 में प्रिटिश केंद्री ये प्रांथ अब मध्य प्रदेश जिसे कहा जाता है गहर आम जी की चौदवी संतान थी और उनका परिवार मराठी था और उनके साथ सामाजिक और आर्थी क्रूप से गहरा भेदभाव किया जाता था अमबेटकर के पूरवज लंबे समय तक प्रिटिश इस इंडिया की सेना में पारेरा के पिता ने पढ़ाई के बारे में उन्हें बहुत प्रत्साहित किया अमबेटकर को निचली जाती थी होने के कारण उन्हें अचुद खाना जाता था और उने एक अक्षान में बैटनी की अनुमती नहीं थी बल गुजर गए, वो मेरे भीव थे दुनिया को जगाने वाले मेरे भीव थे हमने से इतिहास बढ़ा है इतिहास को बनाने वाले मेरे श्किली जिर्होंने विलाज को ठुपराया था गिरे हुए गो जिन्होंने स्वाविमान से जीना सिखाया था, जिसने हम सबको दुष्कानों से टप्याना सिखाया था, देश का था वो एक अन्वोल दीपप जो बाबा सहाबा सहाथ ने 1916 में मोलंबिया, पिश्व मिध्यालय में, आर्थ शास्त्रों मुषय में प्यच्टी की, 1921 में माश्चिर आप साइंस, 1923 में डॉक्टर आप साइंस, खेते हैं ना रोने से तक भी बदलती नहीं, वक्त से पहले राण भोलती नहीं, दूसरों की कामया भी लगती है आसान, अगर कामयाभी रस्ते, अगर कामया भी चाहिए, तो पानी में आप लगानी पड़ेंगें, अगर ये भी सच है, पानी में आप आता हैं, अरे हाथ पे हाथ रखने ते पहलो तरा सोच, क्यों ही बैठे-बैठे जिदगी समरती हैं, जिदगी हर कदम पर एक मया काम देती है मुसीबत में गीर कर संखाना फिर हासलों से इंतहान लेती है जो भी इने जिन्दगी के भवर को चीर कर निकले है मैं उन्हें सलाम करती हुचे भी